कोरोना काल में मल्हार जोशी बहुत याद आ रहे हैं। शायद हम मजदूरों में से बहुतों को पता भी नहीं होगा कि नारायण मल्हार जोशी कौन हैं। आर्थिक उदारीकरण का ज्यों-ज्यों प्रभाव बढ़ता गया और कॉरपोरेट कल्चर हावी होता गया, त्यों-त्यों हमने देखा कि ट्रेड यूनियन की प्रासंगिकता भी बिसरती गई और साथ में बिसर गए मल्हार जोशी, जिन्होंने मजदूरों की हक की लड़ाई लड़ी, उसे अपनी आवाज दे, उसकी आवाज बने। 5 जून अठारह सौ उनासी में महाराष्ट्र के ब्राह्मण परिवार में जन्मे एन एम जोशी समाज सेवा को लेकर शुरू से ही समर्पित रहे। यही वजह रही कि वो हर उस मजलूम के साथ खड़े रहे जिसके बात को दबा दिया जाता था। उन्हें ट्रेड यूनियन आंदोलन का जनक माना जाता है। वे 1909 में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी से जुड़े। 1911 में सोशल सर्विस लीग शुरू की। उन्होंने मजदूरों की समस्याओं को दूर करने के उद्देश्य से 1921 में All India Trade Union Congress शुरू की। 1925 से उन्नीस सौ उनतीस तक वे इसके महासचिव भी रहे। इसके साथ ही वे 1922 से 1948 तक में अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन में भारतीय मजदूरों का प्रतिनिधित्व करते रहे। नारायण मल्हार जोशी उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में केंद्रीय वेतन आयोग के एक सदस्य भी रहे। कामगारों की वो बॉडी जो उनका वेतन तय करती है। मजदूरों के लिए लड़ना और उनकी बात को गंभीरता से परखते हुए आगे बढ़ने का नाम ही नारायण मल्हार जोशी था। आज के इस दौर में जब मजदूर सड़क पर है, दर-दर की ठोकरें खा रहा है, तो उसे मल्हार जैसी एक शख्सियत की जरूरत है जो उनके दर्द को सत्ता में महज साझा ना कर सके बल्कि उसे दूर भी करने का मंत्र दे सके। सत्ता विमर्श के लिए Kiran Rai की रिपोर्ट।